साथियों MySQL में अब हम आगे सीखेंगे फंक्शंस, जिनमें सबसे पहले तो हम सीखेंगे arithmetic functions को। आप देखोगे यहाँ पे arithmetic functions की एक बहुत बड़ी लिस्ट है, तो इनमें हम सभी फंक्शन नहीं सीखने वाले हैं, इनमें से हम सिर्फ वही फंक्शन सीखेंगे जो इम्पोर्टेंट है और सीखने ज़रूरी है। बाकी फंक्शंस के ऊपर हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आप चाहे तो इन फंक्शन का यूज़ करके देख सकते हैं, क्योंकि ये फंक्शन शायद ही कोडिंग के दौरान या डेवलपमेंट के दौरान यूज़ में आते हों। तो ये कौन-कौन से फंक्शन है, कैसे इनका यूज़ करेंगे, ये जानते हैं इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए, जिन फंक्शन को हम सीखने वाले हैं वो हम ये वाले फंक्शन सीखने वाले हैं ये लिस्ट में। अब आप देखोगे यहाँ पे कि मैंने ये एक्सेल में लिखे हुए हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि एक्सेल के फंक्शन है, एक्चुअल में सेम फंक्शन हम एक्सेल में भी यूज़ करते हैं। देखो यहाँ पे मैं यदि करता हूँ इक्वल पी आई, देखो फंक्शन है यहाँ पे, या फिर हम चेक करके देखें राउंड, राउंड का भी है, सील, फ्लोर, पाव, साइन, सारे फंक्शन एक्सेल में भी है, बट हम ये सारे फंक्शन एक्सेल में नहीं करने वाले हैं, हम MySQL में यूज़ करने वाले हैं। तो फटाफट इनका प्रैक्टिकल करके देखते हैं। मैं अपना MySQL workbench open करा लेता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले तो हम कोई भी सिंपल एक कैलकुलेशन करके देखना चाहें तो सिंपल कैलकुलेशन यहाँ पे करा सकते हैं, किस, कोई भी किसी भी प्रकार की। जैसे कि यहाँ पे मैं करना चाहूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेलेक्ट, थोड़ा सा इसका साइज बढ़ा लें ना, अच्छा दिखेगा। सेलेक्ट, और हमने क्या करना है, हमने करना है फोर प्लस सिक्स और क्लोज करा के इसको रन करा लेंगे हम प्रोग्राम को। देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, फोर प्लस सिक्स का टेन रिजल्ट यहाँ पे दिखा रहा है। हम यहाँ पे फोर प्लस सिक्स, ये हमारा कॉलम का नाम बन गया। देखो यहाँ पे सेलेक्ट फोर प्लस सिक्स column का नाम और इसका कैलकुलेशन टेन आ रहा है। हम चाहे यहाँ पे कॉलम का नाम दूसरा चेंज करना तो इसका एलियास नेम दे सकते हैं। हम यहाँ पे करा सकते हैं एज, ये कैपिटल में हो गया, मैं कराता हूँ यहाँ पे एज टोटल, ये हमने एलियास नेम दे दिया। अब रन करा देंगे तो देखो हमारे कॉलम का नाम अब टोटल हो जाएगा और यहाँ पे टोटल आएगा। यहाँ पे आप अदर सैम्बल भी यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पे माइनस करके देखना चाहेंगे, माइनस करा के देख सकते हैं। डिवाइड करके देखना चाह रहे हैं, हम डिवाइड करा लेते हैं। डिवाइड के लिए वैल्यू कोई हम दूसरी डालते हैं, फिफ्टीन डिवाइड बाई मैं यहाँ पे कराता हूँ फाइव और रन करा देंगे। देखो यहाँ पे इसका डिवीज़न यहाँ पे आ जाएगा। अब एक चीज़ और बताता हूँ, यहाँ पे हम डिवाइड कराने के लिए ये साइन यूज़ करें स्लैश का, या फिर यहाँ पे हम लिख भी सकते हैं डी आई वी, यानी कि डिवीजन हमने कराना है। रन करा देंगे इसको, देखो तब भी यहाँ पे डिवीजन का रिजल्ट आ रहा है। अब दोनों में फ़र्क क्या है, देखो यहाँ पे मैं इसको फोर से डिवाइड कराता हूँ, ठीक है, और रन करा देता हूँ। Then अब रिजल्ट हमारा थ्री आ रहा है। तो ये क्या करेगा, ये राउंड फिगर में उसको दिखाएगा, जो डेसिमल पहले इसके बाद की वैल्यू है वो नहीं दिखाएगा। जबकि हम यदि साइन यूज़ करते हैं डिवीजन का तो ये पूरा उसको फ्लोट वैल्यू में यहाँ पे हमको दिखा देगा। ऐसे हमने मल्टीप्लाई कराना है, then multiply sign use कर लेंगे और रन करा लेंगे। या मोड देखना है, मोड के लिए हम परसेंटेज साइन यूज़ करेंगे और रन करा देंगे।
लीजिए यहाँ पे मोड भी यहाँ पे दिखा रहा है। मोड का मतलब जो उसका रिमाइंडर, हमने अगर रिमाइंडर देखना है, हम 15 को 4 से डिवाइड कर रहे हैं तो डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर आता है वो मोड कहलाता है। और यहाँ पे मॉड्यूलेशन के साइन की बजाय आप यहाँ पे मोड का इस प्रकार से भी यूज़ कर सकते हैं। हम लिखेंगे यहाँ पे एम ओ डी मोड और अब इसको रन करा देते हैं तो अभी भी ये वैसे ही काम करेगा। यदि हम कोई वैल्यू जोड़ के देखना चाहें अपनी टेबल में किसी कॉलम के अंदर, मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे एक स्टूडेंट टेबल है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे सभी की एज दी गई है, परसेंटेज दी गई है। अब एग्जाम्पल के लिए मैं इसी में परसेंटेज के अंदर सभी की परसेंटेज में पाँच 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 नंबर जोड़ के देखना चाह रहा हूँ। तब वापस से इधर आते हैं, हम उसी टेबल का यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पे करता हूँ, इसको तो हटाता हूँ, करता हूँ सेलेक्ट, और कौन कौन से कॉलम हमने लेने, हमने लेने आईडी, नेम और परसेंटेज। ठीक है, परसेंटेज की एक बार स्पेलिंग चेक करा लें, सेम है, ठीक है, सेम स्पेलिंग है परसेंटेज की। और इस टेबल को एक बार मैं यहाँ पे रन करा के दिखा देता हूँ, फ्रॉम स्टूडेंट, और रन करा देंगे इस टेबल को हम। तो देखो यहाँ पे अभी टेबल है हमारी सेम, दोनों आप देख रहे हो, यहाँ पे आप चारों कॉलम आ रहे हैं। मैंने यहाँ पे एज का नहीं लिया, सिर्फ परसेंटेज का देगा। अब परसेंटेज में हमने पाँच पाँच नंबर सभी के जोड़ने हैं। Then हम यहीं पे परसेंटेज के सामने ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे और प्लस करा देंगे हम यहाँ पे फाइव और रन करा देते हैं वापस से इसको। Then देखो यहाँ पे परसेंटेज सभी की बढ़ के आ चुकी है। देखो यहाँ पे इसके 62 हो गए, पहले कितने थे इसमें देखो पहले 57 थे, इसके 96 थे, 5 हमने बढ़ा दिए 101 हो गए। तो सभी के यहाँ पे पाँच पाँच नंबर बढ़ के आ जाएंगे। अब ये एज ए कॉलम का नाम हो गया परसेंटेज प्लस फाइव, इसका भी हम नाम दूसरा दे सकते हैं। मैं यहाँ पे करता हूँ एज न्यू, ठीक है। अब रन करा देंगे तो ये हमारे पास न्यू परसेंटेज आ जाएगी, न्यू का कॉलम बन जाएगा और परसेंटेज रेडी हो जाएगी। चलो बाकी के फंक्शन देखते हैं। इसको तो मैं यहीं पे पड़ा रहना देता हूँ और नीचे आता हूँ और फिर से प्रोग्राम लिखता हूँ। एक मैं यहाँ पे करता हूँ सेलेक्ट और पाई का फंक्शन, ये कांस्टेंट फंक्शन है, ये हमको एक कांस्टेंट वैल्यू रिटर्न कराता है। यदि हम सीधा यहाँ पे पाई का यूज़ कर दें, मैं करता हूँ पाई ब्रैकेट स्टार्ट करा के और इसी इसी को मैं रन कराना चाहूँ, यहाँ पे देखो पाई हमारा गड़बड़ कर गया पी आई, और इसी इसी को रन कराना चाहेंगे तो हम यहाँ से रन करा लेंगे। तो पाई की वैल्यू यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, ये कांस्टेंट वैल्यू है। जैसे आप मैथमेटिक्स में यूज़ करते हैं ऐसे पाई का भी यूज़ यहाँ पे करके देख सकते हैं। अगला फंक्शन आता है राउंड फंक्शन। देखो राउंड फंक्शन क्या करेगा, किसी भी फ्लोट वैल्यू को राउंड वैल्यू में कन्वर्ट करा देता है। वो वैल्यू अगर डेसिमल के बाद फाइव एंड उससे अबाउ अंक है तो ये पहले वाले को एक इंक्रीज कर देगा, और यदि फाइव से डाउन है तो वो उसको सेम पोजीशन पे रखेगा, यानी कि उसको फ्लोर पे रखेगा, वरना ये सील पे लेके जाएगा। मान लीजिए हम यहाँ पे वैल्यू लेते हैं 5.51, तो इसका रिजल्ट आना चाहिए यहाँ पे 6, क्योंकि ये जो डेसिमल के बाद है ये 51, 5 से ज़्यादा हो गया है ना। तो इसको रन करा के देखेंगे हम यहाँ पे, देखो यहाँ पे 6 रिजल्ट आ रहा है। और यदि इसको मैं 49 करा देता हूँ या 41 करा देता हूँ तो रिजल्ट हमारा 5 आएगा, क्योंकि इसका काम है इसको राउंड में कराना। देखो ये दोनों प्रोग्राम रन हो गए थे, मैंने इसको यहाँ से रन कराना था ओनली। तो राउंड ऑफ क्या करेगा, राउंड डेसिमल के बाद की वैल्यू यदि 5 या उससे ज़्यादा है तो उसको एक स्टेप अप ले जाएगा, वरना उसको ये फ्लोर पे रखेगा। इसमें हम कोई बड़ी वैल्यू पास कराएं डेसिमल के बाद, मान लीजिए मैं यहाँ पे करता हूँ one two three decimal five five six, अब इसको राउंड कराएंगे तो अभी भी ये क्या काम करेगा, ये 5 से ज़्यादा है तो इसको 124 करा देगा। रन करा के दिखाते हैं, देखो इसको 124 करा दे रहा है। लेकिन हमको रिजल्ट क्या चाहिए, हमको रिजल्ट चाहिए कि डेसिमल के बाद दो अंक हमको लेने हैं और जो दूसरा अंक है ये इस तीसरे अंक के अकॉर्डिंग चेंज हो। यदि यहाँ पे 5 से ज़्यादा है तो ये 6 हो जाए, वरना ये 5 ही रह जाए। तब हम यहाँ पे एक पैरामीटर और पास करेंगे। हमने डेसिमल वैल्यू, डेसिमल पैलेस कितने चाहिए हम उतने पैलेस यहाँ पे पास करा देंगे। टोटल हमारी वैल्यू कोमा हमको डेसिमल के बाद दो अंक चाहिए, तब अब ये पहले वाले को नहीं इस वाले को चेंज कराएगा। रन करा देंगे इसको। देखो यहाँ पे आप सील को और फ्लोर को समझते हैं। सील और फ्लोर के नाम से आपको पता चला, फ्लोर, फ्लोर का मतलब फर्श और सील का मतलब छत, यानी कि सीलिंग। हमने किसी भी वैल्यू का सीलिंग वैल्यू और फ्लोर वैल्यू निकालनी है तो हम फंक्शन यहाँ पे लेते हैं। सबसे पहले तो सील, और सील फंक्शन के अंदर मैं कोई भी वैल्यू पास करा दूँ, मान लो मैं पास कराता हूँ 5.20, तो इसमें डेसिमल के बाद चाहे कोई भी वैल्यू हो तो ये इसको एक स्टेप ऊपर ले जाएगा। यहाँ यानी कि यहाँ पे अगर 4.1 है तब भी ये 5 तक ले जाएगा, और यदि यहाँ पे 4.9 है तो भी इसकी सील वैल्यू 5 ही आएगी। इसी इसको हम रन करा के देखते हैं। यहाँ पे देखो सीलिंग वैल्यू क्या आ गई इसकी 5 आती है। यदि यहाँ पे हम 0 1 कराते हैं इसको तो इस स्थिति में भी वैल्यू 5 ही आएगी, और यदि यहाँ पे यदि हम 90 कराते हैं या फिर 99 करा लेंगे तब भी वैल्यू इसकी 5 ही आएगी। क्यों? क्योंकि ये सीलिंग वैल्यू निकालता है। 4 के बाद जो डेसिमल पैलेस है उसके बाद जो राउंड में जो वैल्यू आनी होती है वो होती है सीलिंग वैल्यू, और फ्लोर वैल्यू क्या काम करेगा वो उसकी नीचे वाली वैल्यू। अब 4.99 की सबसे नीचे की राउंड ऑफ वैल्यू क्या होगी, 4 होगी, तो जो फ्लोर फंक्शन है वो इसको 4 पे लाके रोक देगा।
मैं यहाँ पे करता हूँ फ्लोर और करा देता हूँ रन, तो ये इसको 4 पे निकाल देगा। तो सीलिंग फंक्शन इसको टॉप वैल्यू पे लेके जाएगा और फ्लोर फंक्शन इसको बॉटम वैल्यू पे रखेगा। तो इसकी बॉटम वैल्यू 4 हो गई और टॉप वैल्यू 5 हो गई। अब आता है फंक्शन हमारा पावर फंक्शन। उसके लिए हम यूज़ करते हैं यहाँ पे POW। Power के अंदर दो पैरामीटर दिए जाते हैं। पहला पैरामीटर बेस, मान लीजिए मैंने बेस ले लिया यहाँ पे 2 और कोमा दूसरा पैरामीटर होता है एक्सपोनेंशियल। एक्सपोनेंशियल भी मैं यहाँ पे 2 दे देता हूँ, यानी कि 2 की पावर 2, तो रिजल्ट क्या आएगा 4, 2 2 ज़ा 4, है ना। रन कराते हैं इसको हम यहाँ पे, देखो 4। यदि यहाँ पे 2 की पावर मैं कर देता हूँ 3, then result भी हमारा चेंज हो जाएगा। कितना आएगा यहाँ पे, रिजल्ट 8 होना चाहिए, 2 2 ज़ा 4 और 4 2 ज़ा 8। रन करा के देख लेते हैं यहाँ पे देखो, या फिर हम इसका बेस ले ले 4 और एक्सपोनेंशियल हम ले ले 3, तो रिजल्ट यहाँ पे 64 चला जाएगा। तो ये हम पावर कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी प्रकार यदि हमने स्क्वायर रूट निकालना है, जिसको आप अंडर रूट में यूज़ करते हो मैथमेटिक्स में, उसके लिए हम यहाँ पे करेंगे S Q R T square root, और किसका स्क्वायर रूट देखना है, हम यहाँ पे देखना चाहते हैं 81 का, तो कितना आएगा 9। रन कराते हैं, 9 9 जा 81। जैसे कि हम यहाँ पे करना चाहें 16 का, तो 4 4 जा 16। 5 का देखना चाहते हैं तो 5 का डेसिमल में आएगा, देखो यहाँ पे डेसिमल में आता है 5 का। यदि कोई रिजल्ट हमारे पास डेसिमल में आ रहा है और उसको हमने राउंड ऑफ कराना है, तब हम किसी भी एक फंक्शन के साथ दूसरा फंक्शन भी ऐड करा सकते हैं। कैसे कराएंगे, हम इससे पहले राउंड का फंक्शन लगा देंगे। हम करेंगे R O U N D round. किसको राउंड कराना है, जो ये रिजल्ट आए हमने इसको राउंड कराना है, बस रन करा देंगे। अब ये राउंड ऑफ होके आ जाएगा। यदि हम 7 का देखना चाहें तो 7 का क्या आएगा, रन करा लेंगे, 7 का 3 हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये इसको राउंड ऑफ करके दे रहा है। अगला फंक्शन आता है रैंड फंक्शन। रैंड फंक्शन क्या काम करेगा, रैंड का मैं आपको समझा देता हूँ। रैंड फंक्शन 0 से 1 के बीच की जितनी भी वैल्यू है वो हमको रैंडमली दिखाएगा। कोई भी एक वैल्यू हमको रैंडमली दे सकता है, कहाँ से कहाँ तक, 0 टू 1, वो डेसिमल में ही हो सकती है। तो आपको पता है 0 से 1 के बीच में तो डेसिमल में पॉइंट्स में ही आएगी। रन कराते हैं इसको हम, देखो यहाँ पे डेसिमल वैल्यू आ रही है। इसको जितनी बार भी हम रन कराएंगे ये हर बार अलग आएगी, क्योंकि एक रैंडम वैल्यू हमको जनरेट करके देता है, ये कोई फिक्स नहीं होता। अब यदि हम चाहें कि हमको 0 से 1 नहीं, हमको 1 टू 100 के बीच की वैल्यू लेनी है, तब हम इसी को यहाँ पे करा देंगे मल्टीप्लाई 100, बस रन करा लेंगे यहाँ पे इसको हम। देखो अब ये 1 टू 100 एक रैंडम वैल्यू जनरेट कर देगा। अब ये वैल्यू भी हमको डेसिमल में नहीं चाहिए, ये वैल्यू भी हमको राउंड ऑफ चाहिए, तो यहाँ भी हम राउंड फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे करेंगे हम राउंड फंक्शन और यहाँ पे आके कर देंगे ब्रैकेट क्लोज और रन करा देंगे। तो अब ये हमको एक राउंड वैल्यू निकाल के दे देगा रैंडमली, ठीक है। ये हर बार चेंज होगी जितनी बार भी हम इसको रिफ्रेश करते चले जाएंगे। अब मल्टीप्लाई हंड्रेड ही नहीं, मान लीजिए हमको यहाँ पे एक रेंज के अंदर की हमको एक से पाँच, एक से दस या दस से बीस, इस प्रकार से किसी रेंज के बीच की रैंडम वैल्यू जनरेट करानी है। तब यहाँ पे देखते हैं, मैं यहाँ पे आता हूँ और हमको मान लीजिए दस से और बीस की बीच की वैल्यू करानी है, तो हम यहाँ पे करेंगे टेन प्लस कहाँ से कहाँ तक की, प्लस रैंड के अंदर हम यहाँ पे करा देंगे इसको मल्टीप्लाई ट्वेंटी से, ठीक है। तो ये क्या हो गया ट्वेंटी और ये हो गया टेन। तुम्हारा टेन से ट्वेंटी के बीच की कोई भी हमारी एक रैंडम वैल्यू यहाँ पे जनरेट होके आ जाएगी। सीधा इसको हम यहाँ से रन करा देते हैं। लीजिए यहाँ पे नाइनटीन पॉइंट कुछ, फिर रन कराएंगे, अब ट्वेंटी फाइव चलेगी, ये ज़्यादा थर्टी पे चला गया ना, ये तो हमने थर्टी तक कर दिया और यहाँ पे प्लस करा दिया। यहाँ पे हम टेन ही यूज़ करेंगे, टेन, और अब रन कराते चले जाएंगे। तो अब देखो बीस तक की वैल्यू, दस से बीस तक की हमारे पास एक रैंडम वैल्यू जनरेट होके आ जाएगी। ये भी हमको राउंड में चाहिए, लेकिन इस बार हम राउंड ऑफ नहीं करें, इसका हम फ्लोर या सील निकालना चाहे तो हम इसका फ्लोर वैल्यू भी ले सकते हैं, सील वैल्यू भी ले सकते हैं। उसके लिए हम यहाँ पे आ जाएंगे और करेंगे फ्लोर, और किसकी फ्लोर, इसकी फ्लोर वैल्यू चाहिए, लास्ट में इसकी ब्रैकेट क्लोज फ्लोर की, और अब रन करा देंगे तो ये एक फ्लोर वैल्यू निकाल के दे देगा दस से बीच की किसी भी रैंडम वैल्यू का। तो हम एक फंक्शन के साथ दूसरा फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं, तीन फंक्शन की हमको जरूरत पड़ गई तो तीसरा फंक्शन भी ले सकते हैं, है ना। रैंड फंक्शन को हम अपनी टेबल के साथ भी यूज़ करा सकते हैं। हमारी टेबल थी स्टूडेंट की, देखो मैं इस वाले प्रोग्राम को रन कराना चाहूँ, हम यहाँ से पहले तो परसेंटेज को हटा लेते हैं कंप्लीट, ये सारा मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, स्टूडेंट परसेंटेज, और अब इसको मैं रन कराऊँ यहाँ पे, देखो ये हमारी टेबल आ रही है, ये सीक्वेंस में आ रही है सारा, है ना, ये वन टू सेवन सारे नंबर आ रहे हैं। मैं चाहूँ कि ये जितनी बार भी आए ये सफल होके आए, यानी ये सारे रिकॉर्ड रैंडमली अरेंज होके आए। तब हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे अपने इस फंक्शन का, कौन से का, ऑर्डर बाय का। ऑर्डर बाय के अंदर ये साथ साथ आ गया ऑर्डर बाय, और यहाँ पे हम करा देंगे रैंड फंक्शन का यूज़। रैंड के अंदर क्या करेगा ये, वो रैंडमली उसको नंबर को जनरेट करा देगा। किसको, स्टूडेंट्स के जो आईडी है, स्टूडेंट्स को जितने भी सात रिकॉर्ड है उनको रन कराएंगे। देखो यहाँ पे हम देखो यहाँ पे रैंडमली आगे जनरेट होके फिर से रन कराएंगे, तो ये हर बार सफल होके आएगा, एक अलग ही सीक्वेंस हमारे पास नजर आएगा यहाँ पे। नेक्स्ट फंक्शन आता है एबीएस फंक्शन, यानी कि हमने एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है। किसकी एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है, कोई भी वैल्यू यदि हमने सिंबल के साथ डाल रखी है। जैसे यहाँ पे मैं फंक्शन यूज़ करता हूँ ए बी एस फंक्शन और इसके अंदर मैं वैल्यू डाल दूँ माइनस फिफ्टी, तो ये क्या हो गया, ये वैल्यू माइनस फिफ्टी वैल्यू है। यदि हमने माइनस किया है या प्लस किया है, जो भी हमने वैल्यू डाली है इसको एब्सोल्यूट बना देगा, इसका ये सिंबल हटा के इसको पॉजिटिव वैल्यू दे देगा। रन करा देते हैं इसको, देखो यहाँ से पॉजिटिव वैल्यू दे देगा। यदि हम यहाँ पे कोई सिंबल लगाएं या ना लगाएं, या वैल्यू हमारे पास डेसिमल में है, या हम और नीचे चले जाते हैं माइनस टू पॉइंट टू टू five हम करा देते हैं, तो इसको भी ये एब्सोल्यूट वैल्यू बना के हमको दे देगा। इसके बाद नेक्स्ट फंक्शन है साइन फंक्शन। साइन फंक्शन हमको तीन रिजल्ट प्रोवाइड करता है। किस किस प्रकार से, इसके अंदर पैरामीटर के तो अंदर हम डालते कोई भी नंबर, यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ साइन फंक्शन, और नंबर्स के अंदर हम कोई भी नंबर यहाँ पे प्रोवाइड करवाते हैं इसको, तो उस नंबर को यदि वो ज़ीरो से बड़ा है, जो भी हमने नंबर यहाँ पे दिया, मैंने यहाँ पे नंबर दिया इसको 15, तो जो नंबर ज़ीरो से बड़ा होगा तो ये हमको रिटर्न करेगा वन। यहाँ पे रन करा देते हैं इसको, वन रिटर्न करेगा। और यदि ये नंबर ज़ीरो के बराबर है यहाँ पे, देन ये रिटर्न करेगा ज़ीरो। और यदि नंबर यहाँ पे नेगेटिव है, चाहे नेगेटिव में कितना ही हो, ये डेसिमल में आ गया, ये नेगेटिव में कितना ही हम डालें, नेगेटिव वन डालें या नेगेटिव हंड्रेड या नेगेटिव थाउजेंड, जो भी वैल्यू डालेंगे तो ये हमको रिजल्ट देगा माइनस वन। इसको रन करा देते हैं तो रिजल्ट हमारा माइनस वन आएगा, चाहे हम इसको कितना भी यूज़ करें। मैं कराता हूँ यहाँ पे सिक्सटी, देन तब भी हमको रिजल्ट माइनस वन ही मिलने वाला है। तो ये थे कुछ फंक्शन। इसके अलावा कुछ और फंक्शंस थे, कोर फंक्शन, जिनको मैं आप यहाँ पे नहीं बताऊंगा, वो आप खुद चला के देख सकते हैं। इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे स्ट्रिंग के कुछ फंक्शन, तो लगातार बने रहिएगा।
आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए लगातार हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।